Guys welcome back to our channel. तो वंस अगेन हम लोग NATURAL VEGETATION AND WILDLIFE का PART 2 लेके आ गए हैं। PART 1 आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, अगर अभी तक आप लोगों ने देखा नहीं है तो उसे देख सकते हैं। पिछले पार्ट में हम लोगों ने इस चैप्टर की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और पिछले चैप्टर में हम लोगों ने क्या क्या पढ़ा था वो मैं एक बार आप लोगों को बता देता हूँ। इंट्रोडक्शन पढ़ लिया था इस चैप्टर का, उसके बाद हम लोगों ने वर्जिन वेजिटेशन पढ़ ली थी और फ्लोरा और फौना के बारे में पढ़ लिया था। फ्लोरा और फौना जो एनिमल्स होते हैं एक ही जगह उन्हें एक पर्टिकुलर रीजन के या फिर डाइवर्सिटी की, उसे कहते हैं हम लोग फौना। और जो फ्लोरा होते हैं वो एक जगह के, के प्लांट्स होते हैं एक पर्टिकुलर रीजन के। और उसके बाद हम लोगों ने रिलीफ में पढ़ लिया था, यहाँ पे लैंड सॉइल क्लाइमेट में भी पढ़ लिया था हम लोगों ने, टेम्परेचर पढ़ लिया था, फिर ये टेबल जो है इसको एक बार देख लिया था। और यहाँ पे सनलाइट और प्रेसिपिटेशन के बारे में पढ़ चुके थे हम लोग। और अब हम लोगों को पढ़ने वाला था ये वाला पार्ट, टाइप्स ऑफ वेजिटेशन। तो चलिए स्टार्ट कर देते हैं इसे। तो देखिए इसमें पांच तरीके के हमारे पास वेजिटेशंस होते हैं और वो वो कौन कौन से वेजिटेशंस हैं। सबसे पहले आता है हमारे पास ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट। ये ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट आते हैं, ये हमेशा ग्रीन रहते हैं क्योंकि यहाँ का ये इनके जो पत्ते हैं वो कभी झड़ते नहीं हैं। उसके बाद ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट आता है, उसके बाद tropical thorn forest and scrubs आता है, उसके बाद माउंटेन फॉरेस्ट और लास्ट में आता है फिफ्थ नंबर पे मैनग्रोव फॉरेस्ट। तो इन्हीं पांचों को पढ़ेंगे हम लोग इस चैप्टर के अंदर। तो चलिए सबसे पहले हम लोग पढ़ने वाले हैं ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट के बारे में। तो यहाँ पे एक पहले डायग्राम दे रखा है, उसे भी देख लेते हैं। यहाँ पे बताया हुआ है कि ये ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट का है, तो इसको एक बार मैं zoom in कर लेता हूँ। तो यहाँ पे पहले बताया गया कि इतने सारे हाइट के प्लांट है, इतने छोटे 1.5 मीटर का है, उसके बाद 5 मीटर का है, उसके बाद यंग ट्रीज है, उसके बाद 20 मीटर का है, फिर कैनोपी लेयर है, फिर 40 मीटर है, फिर एमरजेंट लेयर है और फिर मैक्सिमम हाइट है 60 मीटर्स की। तो हम लोग चालू कर देते हैं हमारा टॉपिक जो कि है tropical evergreen forest. These forests are restricted to heavy rainfall are of the areas of the Western Ghats and the islands group of Lakshadweep, Andaman and Nicobar, upper parts of Assam and Tamil Nadu coast. मतलब ये जो फॉरेस्ट है ये मेनली इन्हीं जगह पे पाए जाते हैं, वेस्टर्न घाट्स में और जो लक्षद्वीप आइलैंड्स है वहाँ पे, अंडमान और निकोबार में, और आसाम का जो अपर पार्ट है, अब आसाम में दो पार्ट होते हैं, एक नॉर्थ आसाम और एक साउथ आसाम। तो जो नॉर्थ आसाम है वहाँ पे ये पाए जाते हैं और तमिलनाडु की जो कोस्ट है उस वहाँ पे पाए जाते हैं। They are, they are at their best in areas having more than 200 centimeter of rainfall with a short dry season. मतलब ये वहाँ पे होते हैं जहाँ पे मतलब बारिश बहुत ज़्यादा होती है, मतलब 200 सेंटीमीटर से ज़्यादा की बारिश होती है वहाँ पे, और जो ड्राई सीजन है जब मतलब बारिश नहीं होती वो शॉर्ट रहता है एकदम, मतलब बारिश ना हो ऐसा बहुत ही कम दिन होते हैं वहाँ पे कि बारिश ना हो वहाँ पे उस एरिया में।
The trees reach great heights up to zero metre to up to sixty metres और इवन अबव। मतलब ये जो ट्रीज है ना, ये सिक्सटी मीटर और उससे भी ऊपर की हाइट तक चले जाते हैं। मतलब इतने लंबे ट्रीज पहुँच जाते हैं कि सिक्सटी मीटर और उससे भी बड़ी हाइट तक इनके ट्रीज पहुँच जाते हैं। Since the region is warm and wet throughout the year, जो ये रीजन है ये एकदम थोड़ा गर्म और गीला गीला रहता है क्योंकि बारिश यहाँ पे होती है continuously. It has an luxurious vegetation of all kinds. तो यहाँ पे हर तरीके के जो पेड़ पौधे हैं, वेजिटेशन है, हर तरीके की होती है यहाँ पे। यहाँ आपको आपको ट्रीज भी मिलेंगे, श्रब्स भी मिलेंगी, क्रीपर्स भी मिलेंगे, giving it a multi layered structure. तो इसलिए यहाँ पे जो मैंने अभी डायग्राम बताया था आप लोगों को, वो मल्टी लेयर्ड है। यहाँ पे क्रीपर्स, अलग अलग तरीके के प्लांट्स, बुशेज, सब चीज़ मिलेगी आपको इस डायग्राम के अंदर। और इस ये फॉरेस्ट के अंदर आपको सारी चीज़ें मिलती हैं। These there is no definite tree time for trees to shed their leaves. मतलब कोई ऐसा सच कोई डेफिनेट सीजन नहीं है, जैसे ऑटम सीजन में पेड़ पत्ते झड़ जाते हैं, पतला पतझड़ सीजन बोलते हैं हिंदी में, ऐसा ही इसमें है नहीं कि सेम टाइम पे पत्ते झड़ेंगे, मतलब बहुत कम टाइम के लिए झड़ते हैं पत्ते भी इन फॉरेस्ट के अंदर। Appear green all the year around. और जो पत्ते हैं वो हमेशा ही ग्रीन रहते हैं, अगर कुछ कुछ पेड़ में झड़ते भी हैं तो बहुत थोड़े पत्ते झड़ते हैं और कुछ ये टाइम के लिए। तो उसके बाद यहाँ पे इंडिया का मैप है हमारे पास, इसमें बताया हुआ है कहाँ पे किस तरीके के फॉरेस्ट होते हैं। तो हम लोग इसे देख लेते हैं। सबसे पहले ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट जो है, जिसके बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, वो पाया जाता है। हम हर किसी के बारे में हम लोग पढ़ने यहीं पे आएँगे, मतलब हर किसी के बारे में देखने के लिए। तो ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, हमारा टॉपिक है ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट। वो कहाँ कहाँ पे मिलता है इंडिया के किस पार्ट में, वो लोग हम लोगों ने देखा था। तो ये सबसे पहले यहाँ पे वेस्टर्न घाट्स में दिखाई दे रहा है हम लोगों को, ये वाले एरिया में। उसके अलावा थोड़ा तमिलनाडु की कोस्ट में भी पढ़ा था हम लोगों ने, तो यहाँ पे भी दिख रहा है हमें। और ये वाला जो एरिया है यहाँ पे भी अंडमान लक्षद्वीप वाले जो एरिया है वहाँ पे भी दिख रहा है हमको, थोड़ा थोड़ा अंडमान में भी है। और उसके अलावा जो ये एरिया है यहाँ पे भी है। तो हर फॉरेस्ट के बारे में जब भी हम लोग पढ़ेंगे तो यहाँ पे जाके ज़रूर देख लेंगे कि मैप में कहाँ पे लोकेटेड है वो। Some of the commercially important trees of this so forest and ebony, mahogany, rosewood and rubber and cinchona. मतलब ये जो इम्पोर्टेंट ट्रीज हैं जो कि इस फॉरेस्ट के अंदर होते हैं, जिसपे सबसे पहले इबोनी आता है, फिर मैगो महोगनी आता है, रोजवुड भी है, रबर भी है और ये भी है। तो ये सारे तरीके के ट्रीज हैं जो कि सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं अपने एवरग्रीन फॉरेस्ट के अंदर। The common animals found in this forest are, मतलब ये कॉमन एनिमल्स हैं जो कि फाउंड मतलब मिलते हैं हमें इस जंगल के अंदर, वो कि elephants, monkeys, lemur, deer, one horn rhinoceros are found in the jungles of Assam and West Bengal. तो आसाम और वेस्ट बंगाल के जो जंगल्स हैं उनमें ये मिलते हैं। ये एग्जाम में टू मार्क्स के क्वेश्चन में आ सकता है ये वाला पार्ट।
Besides these animals, plenty of birds, bats, sloth, scorpions and snails are also found in these jungles. मतलब बर्ड्स ही नहीं, बर्ड्स भी पाए जाते हैं इन एनिमल्स के, एनिमल्स ही नहीं है वहाँ पे, बर्ड्स भी हैं बहुत सारे, बैट्स मतलब बैट्स भी हैं, स्लॉथ्स भी हैं, स्कॉर्पियंस भी हैं और छोटे छोटे स्नेल्स भी हैं बहुत सारे हैं इस जंगल के अंदर। तो अब हमारा ये वाला पार्ट तो कंप्लीट हो गया। अब हम लोग पढ़ेंगे ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट के बारे में। हम लोग चलेंगे इस, इसको स्टार्ट करते चलिए। These are the most widespread forest of India, मतलब इंडिया के वाइड स्प्रेड फॉरेस्ट है ये, मतलब ज़्यादा इंडिया में यही फैले हुए हैं tropical deciduous forest. They are also called the monsoon forest and spread over the region receiving rainfall between 200 centimetre and 70 centimetre. मतलब इन्हें मानसून फॉरेस्ट भी कहते हैं। ये वन मार्क्स का एमसीक्यू आ सकता है या शॉर्ट क्वेश्चन आ सकता है कि ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट को किस और नाम से बुलाया जाता है। और ये उसी रीजन में होते हैं जहाँ पे 200 सेंटीमीटर से लेकर के 70 सेंटीमीटर तक के बारिश होती है। Trees of this forest type shed their leaf for about six to eight weeks in dry summer. मतलब छः से आठ हफ्ते के लिए, यानी डेढ़ से दो महीने के लिए लगभग ये अपनी जो पत्तियां हैं उन्हें शेड कर देते हैं इन ड्राई समर, मतलब एकदम ड्राई समर जब होती है, एकदम गर्मी, तो उस टाइम पे। On the basis of the availability of water, these forest are further divided into moist and dry deciduous. मतलब अवेलेबल पानी की मौजूद मौजूदगी के माध्यम से अगर देखा जाए तो जो ये वाले फॉरेस्ट हैं इन्हें डिवाइड किया जाता है मॉइस्ट और ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट में। The former is found in areas receiving rainfall between 200 and 100 centimetre. जो फॉर्मर है वो 200 से 100 सेंटीमीटर के बीच में फाउंड किया जाता है। These forest exist therefore mostly in the eastern part of the country, north eastern states, along the foothills of the Himalaya, Jharkhand. मतलब ये जो पेड़ हैं, इस तरीके के जो जंगल हैं वो हमें मिलते हैं नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स जो हैं हमारे कंट्री के, उनमें मिलते हैं। फुट हिल्स जो हिमालय के जो फुट हिल्स हैं वहाँ पे मिलते हैं, झारखंड में मिलते हैं, उड़-, वेस्ट उड़ीसा के जो पार्ट है वहाँ पे मिलते हैं, छत्तीसगढ़ में मिलते हैं, और eastern slopes of the Western Ghats, मतलब वेस्टर्न घाट की जो ईस्टर्न स्लोप्स हैं वहाँ पे भी मिलते हैं। Teak is the most dominant species of this forest. जो टीक है वो बहुत डोमिनेंट, मतलब सबसे ज़्यादा टीक मिलता है, बैम्बूज भी मिलते हैं, साल भी मिलता है, शीशम से सैंडलवुड, खैर, कुसुम, Arjun, mulberry are other commercial important species. ये अलग तरीके की स्पीशीज़ हैं जो कि मिलती है, लेकिन सबसे ज़्यादा यहाँ पे टीक मिलता है। ये क्वेश्चन भी है, मतलब ये सब दो या तीन नंबर का क्वेश्चन आ सकता है किस तरीके के जो स्पीशीज़ हैं वो अलग अलग टाइप के फॉरेस्ट के अंदर मिलती है, तो हमें इनको अच्छे से याद कर लेना है। तो इसके बाद हम लोग आगे चलते हैं, तो यहाँ पे बताया हुआ ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट जो है वो कुछ इस तरीके का दिखता है, ये वाला जो इमेज है। अब हम लोगों ने जो देखा था उसे हम लोग हमारे मैप में भी देख लेते हैं कि कौन कौन से पार्ट में इंडिया के ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट जो है वो लाई करता है।
देखिए ये जो ये वाला कलर है ये है ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट, जो सेकंड पार्ट है। तो ये जो सेकंड वाला है इसी को बोलते हैं ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट। तो इसी को हम लोग अब इंडिया के मैप में देखने वाले हैं। तो देखिए जो इंडिया का मैक्सिमम पार्ट है वो तो इसी कलर से, देखिए ये वाला जो पूरा पार्ट है ये तो ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट से ही भरा हुआ है। यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम लोग, यहाँ से कुछ इस तरीके से जा रहा है, उसके बाद यहाँ से ये एरिया, ये जो एरिया है ये वाला एरिया है, और यहाँ पे भी यूपी एंड बिहार में भी बहुत सारे एरिया हैं। ये पूरा एरिया जो है ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट से ही भरा हुआ है। तो उसके बाद हम लोग जो हमारा नेक्स्ट है टॉपिक उसे पढ़ने से पहले the dry deciduous forest are found in areas having rainfall between ten hundred centimetre and seventy centimetre. मतलब जो ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट है, जो कुछ वो वाले फॉरेस्ट हैं जो कि नॉर्मली ही लाइक करते हैं, जहाँ पे वाटर की जितनी ज़्यादा मतलब वाटर अच्छे खासे अमाउंट में है, वो तो होता है 200 सेंटीमीटर से 100 सेंटीमीटर के बीच की जो रेनफॉल होती है उन एरियाज़ में। लेकिन जो ड्राई डेसिडियस फॉरेस्ट हैं वो उस एरिया में होते हैं जहाँ 100 सेंटीमीटर से लेके 70 सेंटीमीटर तक बारिश होती है। और these forest are found in the rainier parts of the peninsular plateau and the plains of Bihar and Uttar Pradesh. तो ये बिहार एंड उत्तर प्रदेश मैंने आप लोगों को अभी मैप में दिखाया था कि कहाँ कहाँ तक डेसिडियस फॉरेस्ट लाई करते हैं। There are open stretches in this in which teak, sal, peepal and neem grow. मतलब वहाँ पे ओपन स्ट्रेचेस हैं जहाँ पे टीक, साल, पीपल और नीम जो है वो ग्रो करते हैं। A large part of this region has been cleared for cultivation and some parts are used for grazing. मतलब बहुत बड़ा पार्ट जो है इस इन तरीके के जो ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट्स होते हैं इनका जो है वो हटा दिया गया है। क्यों? क्लियर कर दिया गया है उन्हें फॉर कल्टीवेशन के पर्पज से, और जो कुछ बचा है वहाँ पे ग्रेजिंग के लिए छोड़ा गया है, मतलब जानवर खाने के लिए घास पत्ते पेड़ पौधे। In this forest the common animal found are, जो ये फॉरेस्ट हैं इनमें जो कॉमन एनिमल्स फाइंड होते हैं हमें मिलते हैं वो है lion, tiger, pig, deer and elephant. ये जो सारे एनिमल्स हैं ये वहाँ पे हमें मिलते हैं ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट के अंदर normally. A huge variety of birds, बहुत अलग अलग तरीके के बर्ड्स, जिसमें बहुत सारे अलग अलग तरीके के बर्ड्स होते हैं, लिजर्ड्स भी होते हैं वहाँ पे, स्नेक्स भी होते हैं, और tortoises are also found, tortoises भी वहाँ पे मिलते हैं हमें। उसके बाद हमारा जो थर्ड नंबर का आ जाता है वो है हमारे पास the thorn forest and scrubs. तो चलिए इसे हम लोग पढ़ लेते हैं, इसे मैं थोड़ा जूम इन कर लेता हूँ।
In the regions with less than 70 centimetre rainfall, जहाँ पे 70 सेंटीमीटर से कम रेनफॉल होती है उन एरिया में हमें देखने को मिलते हैं the thorn forest and scrubs. तो वो कौन कौन से एरियाज हैं वो भी हम लोग हमारे मैप में देखेंगे, जैसे कि हम लोग पिछले दो फॉरेस्ट के बारे में देख चुके हैं। The natural vegetation consist of thorny trees and bushes. तो ये वाली वेजिटेशन जो है वो अलग अलग तरीके के मतलब कांटेदार झाड़ियाँ, पेड़ उसे भरी हुई है। मतलब ये वाले जो फॉरेस्ट है इसके अंदर पेड़ होते हैं, कांटेदार झाड़ियाँ होती हैं, वो भी कांटे वाली। This type of vegetation is found in the north western part of the country. तो ये जो नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट है हमारे कंट्री का, वहाँ पे ये तरीके की वेजिटेशन मिलती है, जैसे कि गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश एंड हरियाणा। और उसके बाद ये वाला जो एरियाज है इनके हम मैप में तो देखेंगे ही। उसके बाद बताया गया कि किस तरीके की प्लांट स्पीशीज है जो कि यहाँ पे मिलती है। Palms, euphorbias, cacti, acacias. Trees are scattered and have long roots. मतलब ट्रीज जो है वो स्कैटर है, मतलब इस तरीके से फैले हुए जंगल में, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे अलग तरीके तरीके फैले हुए हैं पूरे पेड़। और इनकी जो रूट्स होती है ना वो बहुत ही डीप होती है इनटू द सॉइल। मतलब उन वहाँ पे पानी की थोड़ी कमी है, 70 सेंटीमीटर से कम रेनफॉल होती है, इसलिए वहाँ की जो उनकी जो रूट्स होती है वो एकदम डीप होती है, क्योंकि उन्हें क्या चाहिए होता है, मॉइस्चर चाहिए होता है, और वो ज़मीन के एकदम नीचे मिलेगा उन्हें, जितना नीचे जाएंगे उतना ज़्यादा पानी मिलता है। तो इसी तरीके से soil in get to get moisture, ये तो हम लोग देख लें। The stems are succulent to conserve water, जो स्टेम्स है वो कंजर्व वाटर को जो है कंजर्व करती है। Leaves are mostly thick and small to minimise evaporation, और लीव्स जो है उनकी एकदम थिक है और स्मॉल है। थिक किस लिए? थिक तो है, लेकिन स्मॉल किस लिए? स्मॉल इसलिए जितनी ज़्यादा लीव्स होंगी बड़ी उतने ज़्यादा उसमें स्टोमेटा होंगे और इतनी ज़्यादा इवेपोरेशन मतलब पानी उनसे निकलेगा, लेकिन पानी ज़्यादा निकलना नहीं चाहिए इसलिए लीव छोटी है, इवेपोरेशन नहीं हो, कम होगी मतलब वहाँ से। These forest give way to thorn forest and scrubs in arid area. तो ये एरिड एरियाज में होते हैं। In this forest the common animals are, तो ये जो फॉरेस्ट है इनमें जो कॉमन एनिमल्स हमको देखने को मिलते हैं, बहुत सारे रैट्स मिलेंगे, माइस मिलेंगी, रैबिट्स मिलेंगे, fox, wolf, tiger, lion, wild ass, horses and camels. इतने सारे एनिमल्स जो हैं हमें देखने को मिलते हैं। कौन से फॉरेस्ट के अंदर? जो हम लोग थर्ड वाले पढ़ रहे हैं, थॉर्न फॉरेस्ट एंड स्क्रब्स के अंदर। तो इसमें आगे क्या दे रखा है वो भी देख लेते हैं। ये वाला जो फॉरेस्ट है ये थोड़े रेगिस्तान टाइप में, ये देख लेती है, कैक्टस है इसमें, ये तरीके के पेड़ कांटेदार हैं थोड़े, ये कैक्टस में भी कांटे हैं। तो ये थॉर्न फॉरेस्ट एंड स्क्रब्स के अंदर ये वाले तरीके के जंगल आते हैं, पेड़ पौधे आते हैं कांटीले झाड़ियों वाले। उसके बाद जो ये एरिया बताया हुआ था इसका थॉर्न फॉरेस्ट एंड स्क्रब्स का, उसे हम लोग इंडिया के मैप में देख लेते हैं हमारा, वो कि कौन सा वाला पार्ट है।
ट्रॉपिकल थॉर्न फॉरेस्ट। तो ये जो लास्ट वाला पार्ट है ना एकदम लाइटेस्ट, ये वाला देखना है हमें, फिफ्थ वाला जो दे रखा है कलर एकदम लाइट सा, तो सबसे लाइट वाला कलर देखना है हमें। तो वो हमें हमारे इंडिया के मैप में ये देखिए, ये वाला जो पार्ट है ना, ये राजस्थान, राजस्थान पंजाब का भी थोड़ा पार्ट, यू उत्तर प्रदेश का भी थोड़ा पार्ट है, मध्य प्रदेश का भी थोड़ा पार्ट है, राजस्थान है, हरियाणा, दिल्ली, गुजरात का पार्ट है। ये वाला जो एरिया है ये आता है थॉर्न फॉरेस्ट के अंदर। और यहाँ भी बीच में जो एरिया है ये भी आता है हमारे थॉर्न फॉरेस्ट के अंदर।